हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल. आज हम बनाने वाले हैं COCONUT COOKIES, जिसके लिए हमें एक कप मैदा, आधा कप बेसन, दो बड़े चम्मच सूजी और ये खोपरे का बुरादा डेसिकेटेड कोकोनट और एक कटोरी देसी घी, डेढ़ कटोरी पिसी हुई चीनी और इलायची पाउडर, बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा। ये मैं डालते वक्त आपको प्रोपोर्शन बता दूँगी। सबसे पहले हमें क्या करना है कि घी ले लेना है और घी के अंदर जो पिसी हुई चीनी है हमारी, ग्राम्स में ये डेढ़ सौ ग्राम होगा और डेढ़ सौ ग्राम ही चीनी लेना है, दोनों मिला के अच्छे से इसको हमें बीट कर लेंगे, ऐसे फेंट लेंगे। आप हाथ से भी फेंट सकते हैं, ऐसा क्रीमी टेक्सचर हो जाना चाहिए। जब ये ऐसा क्रीमी और फ्लफ़ी हो जाएगा, इससे क्या होगा, काफ़ी खस्ता बनेगी अपनी कुकीज़। फिर हमें सूखा सामान जो है अपना सूखा इंग्रेडिएंट्स, मैदा छन्नी में छान के ही लीजिएगा। इससे क्या होगा, अंदर कोई लम्स वगैरह रहेंगे तो अच्छे नहीं बनेंगे। बेसन और सूजी डाल के इसको हम अच्छे से छान लेंगे। ये देखिए, जितने भी लम्स हैं उनको अच्छे से छान लेंगे। फिर छानने के बाद हमें क्या करना है कि इसको धीरे धीरे मिलाना है, एकदम गूंथना नहीं है, टेक्सचर इसका क्रम्बली बनाना है। ये देखिए, इलायची पाउडर भी इसी में डाल देंगे, रवा डाल देंगे। सब डालने के बाद हम इसको अच्छे से क्रम्बली टेक्सचर बनाएंगे। ये एक बेकिंग पाउडर डाला है मैंने आधा चम्मच, और क्वार्टर जो डाला है मैंने बेकिंग सोडा, और एक दो चुटकी के करीब नमक डालेंगे। नमक डालने से इसका जो टेस्ट है वो थोड़ा इन्हेंस हो जाएगा। फिर देखिए, ये मैं गूँथ नहीं रही हूँ हाथ से, पहले मैं इसे अच्छे से चम्मच से ही ऐसे धीरे धीरे आहिस्ता से मिला रही हूँ। क्रम्बली देखिए, ये क्रम्बली टेक्सचर आ गया। अब इसमें मैंने नारियल का जो बूरा है वो ऐड कर दिया है। फिर हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। अभी मुझे ऐसा लगा थोड़ा सा कि बाइंडिंग थोड़ा कम रहेगा, तो इसमें मैंने दो चम्मच जो है ये दूध डाल रही हूँ ताकि ये बाइंडिंग हो जाए। हो सकता है आपका बाइंड हो जाए। ये देखिए, इस तरीके से थोड़ा सा हमें टेक्सचर देखिए आटे का इस तरीके से रखना है। फिर इसे हम आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। तब तक हम हमारा प्रेशर कुकर जो है, मैं प्रेशर कुकर में बना रही हूँ, आप चाहे तो इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं। गैस पे गर्म कर दें, एक टिन ले लें, उसको ग्रीस करके बटर पेपर लगा दें। मैं कुकर में रिंग भी नहीं लगाऊंगी और सीटी भी नहीं लगाऊंगी। एक जाली रख देंगे और जाली के अंदर एक केक टिन रख देंगे। आप प्लेट में भी कर सकते हैं और इसे गर्म होने रख देंगे। जब वो आराम से दस मिनट तक गर्म होगा, उस बीच हम क्या करेंगे, हमारी कुकीज़ का जो है वो शेप कर लेंगे। राउंड आपको ऐसे ऐसे जैसा आपका मन करे, छोटे बनाइएगा तो अंदर तक अच्छे से पकेंगे वो। अगर ज़्यादा बड़े बना देंगे तो अंदर से थोड़े आ, क, मतलब कच्चे रह सकते हैं। देखिए, ये ऐसे मैंने बना लिए हैं। अब हमें इनको, कुकर अच्छी गर्म हो चुका है मेरा, तो अब मैं इसमें इनको सब थोड़ी दूरी गैप में, देखिए मैंने कितनी गैप में रखा है, मैं लगा के इसको, ये देखिए बिल्कुल आपको मीडियम आंच से भी कम रखना है, लोअर मीडियम आंच रखना है। और हमें 20 मिनट का टाइमर सेट कर देंगे। 20 मिनट के बाद आप इसको एक बार चेक कर लें। देखिए देखिए माशाल्लाह कितनी बढ़िया क्रैकर्स आए, कितनी अच्छी खस्ता दिख रही है ना, बढ़िया एकदम बाज़ार से भी बढ़िया। देखिए, और अब इतनी खस्ता बनी है कि वाकई में मुंह में घुल जाने वाली बनी है। देखिए दो ही तरफ से कितना बढ़िया कलर और खुशबू तो देखिए मेरे किचन में महक गई है।
आप भी ज़रूर बनाइएगा। आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ ये सब्सक्राइब का बटन दबाइए, बेल का आइकन दबाइए, जिससे आपको सबसे पहले मेरी वीडियो फ्री में देखने मिलेगी। प्लीज़ मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। Thank you.